नॉइडा, ग्रिटर नॉइडा और साथ ही गाजियाबाद में अगर आप प्रॉपटी खरीर कर रिजिस्ट्री करवाने का मन बना रहे हैं तो आपके लिए एक अच्छी खबर है कोविट प्रोटोकॉल को ध्यार में रखकर रेवेनियू एंस्टाम डिपार्टमेंट ने अब पूरे प्रोसेस को बेहत जादा सिंप्लिफाई कर दिया है दरसल अगर तीनों में से किसी भी इलाके में अगर आप प्रोपर्टी की रिजिस्ट्री करवाते हैं तो अब आपको एडवोकेट की जुरत नहीं पड़ेगी आज के शो में बात करेंगे कि किस तरीके से लीगल प्रोसेस को आनलाइन किया गया है और आपको किस तरीके से प्रोसेस को फॉलो करना है और साथ ही आप कैसे आसानी से अब रिजिस्ट्री करवा पाएंगे फटा-फट से देखिए शो में नौईड और गाजियाबाब में Registration and Stamp Department ने अपने सिस्टम को और सिंप्लिफाई कर दिया है आप से पहले प्रॉपर्टी की Registry करवाने के लिए Advocate से अधर कागजाद बनवाने की जरुत आपको पड़ती थी तो अब ये नहीं पड़ेगी आपको बता दें कि Revenue Department ने COVID के चलते Registry Application के प्रॉसेस को लोगों के लिए आसान बनाने के लिए Online Registry System लागू किया है यानि Registry के लिए Online Apply करना होगा और इसमें आने वाले Advocate के खर्चे का बर्डन अब आप पर नहीं पड़ेगा पेपरवर्क प्रिपेर करने के लिए हैसल से बचने के लिए लोगों को Registry के कागजात तयार करने की जिम्मदारी के लिए Advocates पर हजारों रुपे खर्च करने पड़ते थे सिस्टम को कुछ इस तरीके से बना गया है कि Registry में यूज होने वाले पेपरवर्क को भी आसानी से त्यार किया जा सकेगा नौईडा की वेपसाइट www.igrsup.gov.in पर जाकर Registry प्रोसेस को आप आसानी से समझ सकते हैं और कर भी सकते हैं अब आपको समझाते हैं कि Advocate के बिना ये सिस्टम कैसे काम करेगा सबसे पहले सिस्टम में Auto Generated Sublees में Property Buyer और Property Seller की डिटेल भरी जाएंगी Registry की सबली सीधे Department और Registry करवाने वाले Buyer और Seller मिलकर format के हिसाब से ओनलाइन तैयार कर सकते हैं Registry के लिए Property Registration Process में Property की Value, Stamp Duty, Paper खरीदने, जमीन या Plot बेशने और खरीदने के कागजात बनवाने में Advocate की जरत परती थी अब ये सब Buyer और Seller खुद ही मिलकर कर पाएंगे Government Level के निर्देश के हिसाब से Registry Department अपने हाँ ये पूरा प्रोसेस लागो कर चुका है COVID के चलते सिस्टम काफी Fast और Easy किया गया है ताकि लोगों को आसानी रहे System Online होने से Registry करवाने के लिए Advocate की Dependency खत्म करने के लिए ये कदम उठाया गया है इसके लावा COVID में लोग Registry करवाने से बच रहे थे इसको बढ़ावा देनी के लिए भी फैसला किया गया है ताकि revenue department को नुकसान ना हो वैसे भी सरकार लंबे समय से e-governance पर पूरी तरीके से जोर दे रही है और सभी कामों को online करने पर तेजी से काम भी किया जा रहा है अगर आकलों की बात करें तो annual target of physical 2021 is 3,148 करोड रुपीज था लेकिन department did not registered any property in April and revenue was zero that month In May, June and July, however, the department collected रुपीज 12 करोड, रुपीज 60 करोड and रुपीज 110 करोड respectively as stamp duty In August and September, department collected around रुपीज 300 करोड and received around रुपीज 600 करोड in third quarter through the stamp and registration हाल ही में गाजियाबाद में एड्वोकेट्स की स्ट्राइक के चलते भी यहाँ पर रेजिस्ट्री के काम पर बेहत बुरा असर देखने को मिला था यही वज़य है कि यहाँ पर यह दिशा निदेश दिये गए हैं कि online ही अब पूरे प्रोसेस को फॉलो गिया जाएगा ताकि अड्वोकेट्स की डिपेंडेंसी खत्म हो जाए आज के शो में बस इतना ही लेकिन MBTV आप से यही गुजारिश करेगा कि आप घर पर बने रहें stay at home, stay safe लेकिन इस वीडियो पर like, share, comment करना ना भूले मुझे ट्विटर पर, insta पर और साथ ही facebook पर भी follow जरूर करें मैंने अपना handle नीचे दिया है थैंक्स वर वाचिं प्रोपर्टी मैंटर्स गार्मान नितिन के साथ, शिल्पी दूदेजा, MBTV प्लीस सब्सक्राइब तो मैजिक ब्रिक्स on YouTube and click the bell icon to get new videos